हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमित वया और स्वागत है आपका मेरे चैनल learn with vaya पर। घर बैठे कंप्यूटर सीखे सीरीज़ के इस पहले वीडियो में मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और उसके बेसिक टूल्स की जानकारी दूंगा। यह वीडियो विशेष रूप से बिगनर्स के लिए बनाया गया है, लेकिन यकीन रखिए दोस्तों, आगे की क्लासेस में बिगनर से लेकर एडवांस यूजर्स तक के लिए ऑप्शंस रहेंगे। सभी ऑप्शंस को अच्छे से समझने के लिए ज़रूरी है कि आप सभी वीडियो को अंत तक पूरा अवश्य देखें। आगे बढ़ें उससे पहले दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और यदि आप पहले से ही सब्सक्राइबर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सकें। यदि आपके कोई डाउट्स या सजेशंस हों तो कमेंट्स में ज़रूर लिखें। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले वे स्टूडेंट्स जो नए हैं उन्हें मैं बता दूं कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक वर्ड प्रोसेसिंग या डॉक्यूमेंट प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, जिसका उपयोग आप letter, application, tables, resume, project आदि को बनाने या बनाकर एडिट करने में कर सकते हैं। अभी मैंने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को बंद कर दिया है। इसे चालू करने के लिए आपके कंप्यूटर की स्क्रीन पर नीचे की तरफ टास्क बार पर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का आइकॉन है, इस पर क्लिक करें। यदि आपके टास्क बार पर वर्ड का आइकॉन नहीं है तो भी आप अपने कीबोर्ड पर विंडोज़ की प्रेस करके वर्ड टाइप करें और एंटर की प्रेस कर दें तो भी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड चालू हो जाता है। चूँकि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की यह क्लास विशेष रूप से बिगनर्स को ध्यान में रखकर बनाई गई है, इसलिए मैं इस वीडियो में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की स्क्रीन पर दिखाई दे रहे एलिमेंट्स की बेसिक जानकारी दूंगा और यह भी बताऊंगा कि इस पर कार्य कैसे किया जाता है। सबसे ऊपर जो पट्टी दिखाई दे रही है, जिस पर अभी डॉक्यूमेंट वन लिखा है और साथ ही माइक्रोसॉफ्ट वर्ड भी लिखा है, इसे टाइटल बार कहा जाता है। टाइटल बार की शुरुआत में जो एक गोल सा बटन दिखाई दे रहा है, इसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बटन कहा जाता है। जब हम इस बटन पर क्लिक करते हैं तो न्यू, ओपन, सेव आदि कई ऑप्शंस आ जाते हैं, जिनके बारे में मैं अभी थोड़ी देर में बताऊंगा। इस माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बटन के पास जो टूल बार दिखाई दे रहा है उसे क्विक एक्सेस टूल बार कहा जाता है। इसमें कॉमनली यूज़ होने वाली कमांड्स दी गई हैं, जिसे आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं और अपनी आवश्यकता अनुसार और कमांड्स भी जोड़ सकते हैं। टाइटल बार के अंत में जो तीन बटन दिखाई दे रहे हैं उन्हें कंट्रोल बटन कहा जाता है। इसमें सबसे पहला बटन जो दिखाई दे रहा है वह मिनिमाइज़ का बटन है। इस पर क्लिक करते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड मिनिमाइज़ हो जाता है, मतलब स्क्रीन पर दिखाई देना बंद हो जाता है। किंतु ध्यान रखें दोस्तों, यह बंद नहीं हुआ है, अभी भी चालू है। यदि टास्क बार पर पुनः माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के आइकॉन पर क्लिक करते हैं तो यह उसी स्थिति में आ जाता है।
बीच वाला बटन दो तरह से काम करता है। अभी यह रिस्टोर डाउन है, जिसका अर्थ होता है मिनिमाइज व मैक्सिमाइज के बीच की स्थिति। मैंने इस पर क्लिक कर दिया है और यह रिस्टोर डाउन हो गया है। इस दशा में आप इसे टाइटल बार से पकड़कर स्क्रीन पर मूव कर सकते हैं या इसके साइज़ को छोटा व बड़ा भी कर सकते हैं। रिस्टोर डाउन की दशा में यदि आप इसे फिर से बड़ा करना चाहें तो आप देखेंगे कि यह बटन बदल चुका है और मैक्सिमाइज का बटन बन चुका है। अब इस पर क्लिक करके माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फिर से पूरी स्क्रीन पर फैल जाता है या मैक्सिमाइज हो जाता है। तीसरा बटन जो क्रॉस का है, उस पर क्लिक करने से माइक्रोसॉफ्ट वर्ड बंद हो जाता है। इसके लिए आप शॉर्टकट की अल्टर प्लस एफ फोर भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने अल्टर के साथ एफ फोर का प्रयोग करके माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को बंद कर दिया है। अब मैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को पुनः चालू कर रहा हूँ। इस बार मैं इसके लिए रन कमांड का प्रयोग करता हूँ। सबसे पहले विंडोज़ की के साथ आर प्रेस करें और यहाँ पर विनवर्ड लिखकर ओके पर क्लिक कर दें तो भी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड चालू हो जाता है। टाइटल बार व क्विक एक्सेस टूल बार के ठीक नीचे स्थित जो पट्टी दिखाई दे रही है, इसे वर्ड रिबन कहा जाता है। इसमें सात tabs, home, insert, page layout, references, mailings, review और व्यू होते हैं। प्रत्येक टैब पर उससे संबंधित कमांड्स के ग्रुप होते हैं, जिनकी मदद से आप सामान्य उपयोग में आने वाली कमांड्स को शीघ्रता से एक्सेस कर सकते हैं। इनके अलावा संदर्भ के अनुसार नए टैब भी जुड़ जाते हैं। रिबन के सभी टैब्स की विस्तृत जानकारी मैं आगे आने वाली क्लासेस में दूंगा। अब हम देखते हैं कि प्रत्येक टैब में कुछ ग्रुप्स दिए गए हैं, जैसे कि होम टैब पर क्लिपबोर्ड, फॉन्ट, पैराग्राफ, स्टाइल्स और एडिटिंग ग्रुप्स दिए गए हैं। अभी इन सब ऑप्शंस के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, नहीं तो यह क्लास बहुत लंबी खींच जाएगी। आगे की क्लासेस में इन सभी की डिटेल में जानकारी ज़रूर दूंगा। तो अब देखते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पर काम कैसे किया जाता है। जब आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को चालू करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट यह एक नई फाइल बनाकर देता है जिसका नाम डॉक्यूमेंट वन या वर्ड वन दिया गया होता है। यदि हमें कोई एप्लीकेशन टाइप करना है तो हम सीधे ही टाइपिंग शुरू कर सकते हैं। मैंने सबसे पहले टू टाइप किया है और अगली लाइन पर आने के लिए एंटर की प्रेस करना होगी। अब मैंने द मैनेजर टाइप कर लिया है और एंटर की से अगली लाइन पर आ गया हूँ। अगली लाइन टाइप करने के बाद एक बार और एंटर की प्रेस करके फिर से अगली लाइन पर आ गया हूँ। यहाँ रेसिपेंट की जानकारी देने के बाद मुझे सब्जेक्ट से पहले एक लाइन का गैप देना है, इसलिए एक बार और एंटर की प्रेस कर रहा हूँ और अब सब्जेक्ट टाइप कर रहा हूँ।
दोस्तों, टाइप करना शुरू करने के बाद इसे समय-समय पर सेव करते रहें। फाइल को आपका काम पूरा होने के बाद भी सेव किया जा सकता है, किंतु ज़्यादा अच्छा होता है कि आप बीच-बीच में सेव करते रहें, नहीं तो लाइट बंद होने या अन्य किसी कारण से माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या कंप्यूटर बंद हो जाने पर डेटा लॉस का खतरा बना रहता है। सेव करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बटन पर क्लिक करके सेव कमांड पर क्लिक कर सकते हैं या सीधे ही क्विक एक्सेस टूलबार पर सेव कमांड पर क्लिक कर सकते हैं। वैसे सबसे ज़्यादा अच्छा होगा कि आप शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एस का उपयोग करें। इसके लिए कंट्रोल का बटन दबाकर रखें और साथ में एस प्रेस करें। जब पहली बार किसी फाइल को सेव किया जाता है तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आपसे फाइल का नाम पूछता है, जहां पर आप अपनी फाइल का नाम टाइप कर सकते हैं। यहाँ मैं फाइल का नाम लेटर फॉर लीव दे रहा हूँ। फाइल का नाम टाइप करने के बाद सेव पर क्लिक करें या एंटर की प्रेस करें। आपकी फाइल सेव हो चुकी है और दिया गया नाम टाइटल बार पर दिखाई दे रहा है। मैं फिर से याद दिला दूं, जब आप पहली बार फाइल को सेव करते हैं तभी आपसे फाइल का नाम पूछा जाता है। उसके बाद सेव करते समय फाइल सीधे ही सेव हो जाती है। लेटर पूरा हो जाने के बाद फाइल को सेव करने के बाद यदि आप फाइल को बंद करना चाहें तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बटन पर क्लिक करके क्लोज कमांड पर क्लिक कर सकते हैं या फाइल बंद करने की शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का उपयोग कर सकते हैं। याद रखें, इससे सिर्फ आपकी फाइल ही बंद हुई है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड अभी भी चालू ही है। यदि इसे बंद करना चाहें तो ऊपर क्रॉस बटन पर क्लिक करें या फिर अल्टर के साथ F4 press करके भी बंद कर सकते हैं। भविष्य में फाइल की दोबारा आवश्यकता पड़ने पर आप फाइल को माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बटन पर ओपन कमांड पर क्लिक करके खोल सकते हैं या क्विक एक्सेस टूलबार पर ओपन कमांड पर क्लिक करके भी फाइल को खोला जा सकता है। फाइल ओपन करने की शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस ओ का उपयोग करना ज़्यादा अच्छा है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि बजाय माउस के उपयोग के आप शॉर्टकट की इसका उपयोग करें तो काम ज़्यादा अच्छे से और फास्ट कर पाएंगे। अब यह आपसे खोली जाने वाली फाइल का नाम पूछ रहा है, जहां मैं अपनी फाइल का नाम टाइप कर रहा हूं जिस नाम से मैंने फाइल को सेव किया था। आप देखेंगे कि कुछ अक्षर लिखते ही पहले से मौजूद फाइल का नाम यहाँ पर दिखाई देने लगा है, जिसे मैंने सेलेक्ट कर लिया है और अब मैं ओपन पर क्लिक कर रहा हूँ, या आप एंटर की को भी प्रेस कर सकते हैं। आपकी फाइल दोबारा से खुल चुकी है, जिसमें आप कोई चेंज करना चाहें, कुछ जोड़ना चाहें या हटाना चाहें तो भी कर सकते हैं। इस तरह आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के कुछ ऑप्शंस देखे और यह भी सीखा कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में टाइप कैसे किया जाता है।
दोस्तों, अगली क्लास में मैं कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियां देने वाला हूं, इसलिए प्लीज़ उसे मिस मत कीजिएगा। चैनल पर आपको Microsoft Word, Excel, PowerPoint, Tally, typing आदि सीखने के वीडियो भी मिलते रहेंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। Thanks for watching.